कोविड की तीसरी आने वाली संभावित लहर के मद्य नजर फरिदाबाद के सिवल अस्पताल में लगभग 96 बैट का सभी सुविधाओं से लैस फैब्रीकेटेड कोविड अस्पताल बनकर तयार हो गया है जिसे टाटा स्टील लेमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जा रहा है जो हमारा 96 बैट का हॉस्पिटल बनकर तयार हुआ है ये कोरोना के पेशेंट के लिए बनाया गया था लेकिन बगवान की दिया से अभी कोरोना की केसिज हमारे पर बहुत कम हैं साथ ही केसिज हैं उनमें कोई भी एड्मिट नहीं हैं सब हूमा इसॉलेशन में हैं उसके साथ भी थोड़े टाइम में इसका उद्गाटन करने वाले हैं हमें अब पेशेंटों के लिए किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी हमने 1000 लीटर पर मिनट और 200 लीटर पर मिनट के ऑक्षिजन प्लाट भी हमारे वीके अस्पाल में पूरी तरह से तैयार हैं यह दि में प्रयाप्त कंटेनर में 6 ओक्सीजन युक्त बेड लगाए गए हैं वहीं पंखे और एसी के साथ आधुने का वाश्रूम और तमाम सुविधाएं उपलत करवाए गई हैं फिलहाल कोरोना की तीसरी लहर की संभावना नजर नहीं आ रही है इसलिए अन्य मरीजों को यह और भर्ति कबना शुरू कर दिया गया है दिया वहज़े पहले कोवीर के लिए प्रिपेर कि आगा था अपको पता भी पेशन्त नहीं हमारे पास हमारे पास फॉर्द की तब्सार्ट किया जा रहा है क्योंकि मेडिकल तो हमामेरे पास बैडर थोड़ें से कम थे उश्युक इस कंटेनर अस्पाल में दाथिल मरीज दे इसा अधुनिक pre-fabricated अस्पाल की जुम कर तारीफ के उनका कहना है कि ये अस्पताल सभी सुविधाओं से लेस है वहीं आपको बता दें कि इस प्री-फैब्रिकेटेड अस्पताल को कोरोना की तीसरी लहर के लिए तैयार किया गया है लेकिन ये अस्पताल अभी समाने लोगों को बहतर सुविधाएं दे रहा है पंचाब केचु टीवी के लिए फरिदाबाद से सुधीर श्रमा की रिपोर्ट